नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HIMACHAL SUCCESS BOOK में। तो Himachal Pradesh Patwari 2024 की परीक्षा की तैयारी का ये हमारे पास मैथ का मॉक टेस्ट नंबर टू है। मॉक टेस्ट नंबर वन जो है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है और काफ़ी बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट भी किया। जिन्होंने मॉक टेस्ट नंबर वन अभी तक नहीं दिया है तो वो दे सकते हैं। जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप जो हमारा चैनल है HIMACHAL SUCCESS BOOK उस पर भी सर्च कर सकते हैं। हमारा ये मॉक टेस्ट नंबर जो वन है। अब बात करते हैं मॉक टेस्ट नंबर टू के बारे में। जैसे हमने मॉक टेस्ट नंबर वन दिया था वैसे ही इसको भी अटैम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो जैसे मैं क्वेश्चन साथ में आपको बताऊंगा कि किस तरह का क्वेश्चन है, आपको वो अटैम्प्ट करना है और जो भी आपके नंबर बनेंगे पूरे के पूरे क्वेश्चंस में से जितने भी आपके नंबर बनेंगे वो अपने कमेंट बॉक्स में लास्ट में लिखने हैं। उससे आपकी तैयारी का पता लग जाएगा कि आप कितने पानी में हैं अभी तक। अच्छा, इसके अलावा इस टेस्ट की जो पीडीएफ है वो बाद में आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये टेस्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है, the least number which is a perfect square and is divisible by each of the numbers 16, 20 and 24 is। सबसे छोटी संख्या जो एक पूर्ण वर्ग है और प्रत्येक संख्या 16, 20 और 24 से विभाज्य है वह क्या है? देखो चार ऑप्शन दी गई हैं हमारे पास और इनमें से हमें वो संख्या ढूंढनी है जो कि 16, 20 और 24 इन तीनों से ही विभाज्य हो, इन तीनों से डिवाइड हो जाए, लेकिन वो सबसे छोटा वर्ग होना चाहिए हमारे पास। संख्या स्क्वायर में भी होनी चाहिए और सबसे छोटी संख्या भी होनी चाहिए इन चारों में हमारे पास ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे। तो अटेम्प्ट कीजिए क्वेश्चन को, ट्राई कीजिए क्वेश्चन को, ठीक है। वीडियो को आप पॉज कर सकते हैं और इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखो मैं बताता हूँ इसका सॉल्यूशन क्या है। देखो सबसे पहला हमारे पास मेथड क्या है कि हम क्या करें, एक एक नंबर को डिवाइड करके चेक करें। वैसे हम सबसे पहले ये भी देख सकते हैं कि सारे नंबर स्क्वायर हैं हमारे पास या नहीं है। जैसे 1600 लिखा है यहाँ पे, 3600, 6400 और 14400 लिखा है यहाँ पे। ये चारों के चारों नंबर हमारे पास परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, क्योंकि हमें वर्ग ही बोला है यहाँ निकालने के लिए यहाँ पे कि कौन सी संख्या है जो कि 16, 20 और 24 से विभाज्य हो जाए और वो वर्ग भी होनी चाहिए और सबसे छोटी संख्या होनी चाहिए हमारे पास यहाँ पे। अब सबसे पहले देखेंगे हम 1600 लिखा है यहाँ पे, इसको अगर 16 से भाग करें तो वो तो हो जाएगा, 20 से भाग करेंगे पूरा का पूरा हो जाएगा। लेकिन जब आप 1600 को 24 से भाग करेंगे, देखो आठ दो सोलह दो सौ आएगा और आठ तीन चौबीस, दो सौ भाग में तीन बनेगा, तो 1600 तो 24 से भाग नहीं हो रहा। अगला हमारे पास नंबर है, मान लो हम लेते हैं चौंसठ सौ, चौंसठ सौ को सोलह से भाग करें बन जाएगा, सोलह चौके चौंसठ होगा। बीस से भाग करेंगे तब भी हो जाएगा ये हमारे पास। अगर मैं चौंसठ सौ को चौबीस से भाग करूँगा, ठीक है, तो क्या बनेगा, देखो आठ आठ चौंसठ आठ सौ बन गया, आठ तीन चौबीस बन गया, ये तो बन गया आठ सौ भाग में तीन। तो हमारे पास चौंसठ सौ जो है वो चौबीस से भाग नहीं होगा, यहाँ तक तो क्लियर है। अब दो नंबर बचे हमारे पास, एक बना छत्तीस सौ और दूसरा है चौदह हज़ार चार सौ। पहले छत्तीस सौ ही को ही चेक कर लो यहाँ पे। छत्तीस सौ को अगर सोलह से भाग करेंगे हम छत्तीस सौ को अगर हम सोलह से भाग करेंगे देखो यहाँ पे तो बनेगा देखो चार चार सोलह और हमारे पास बनेगा यहाँ पे नौ सौ। दो से काटेंगे हम यहाँ पे तो बनेगा हमारे पास यहाँ पे चार सौ पचास। फिर से दो से काटेंगे हम यहाँ पे दो सौ पच्चीस बनेगा, यानी कि छत्तीस सौ सोलह से तो भाग हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद देखो छत्तीस सौ को अगर बीस से भाग करेंगे तो ये पूरा पूरा कटेगा, हमारे पास एक सौ अस्सी बनेगा। और उसके बाद अगर मैं छत्तीस सौ को चौबीस से काटूंगा, देखो बारह दो चौबीस और बारह तीन छत्तीस, तीन सौ आ गया। दो से काटेंगे एक सौ पचास बन गया हमारे पास यहाँ पे। तो छत्तीस सौ हमारे पास जो है वो पूरा पूरा कट रहा है तीनों से, और यही वो संख्या है जो कि पूर्ण वर्ग है, सबसे छोटा पूर्ण वर्ग है, और ये सोलह, बीस और चौबीस तीनों से विभाज्य हो रहा है। ये तो था पहला मेथड कि हम एक एक को जो है सोलह, बीस और चौबीस से भाग करके चेक करेंगे, ठीक है। अच्छा, हमने छत्तीस सौ ही क्यों लिया? क्योंकि जो हमारे पास चौदह हज़ार चार सौ है ना, ये भी सोलह, बीस और चौबीस से कट जाएगा, लेकिन इससे छोटी संख्या है छत्तीस सौ। हमें बोला गया लिस्ट नंबर निकालने के लिए, छोटी संख्या निकालने के लिए, इसीलिए इसका आंसर बनेगा हमारे पास यहाँ पे छत्तीस सौ। अब देखो दूसरा मेथड क्या है, दूसरा भी मैं समझा दूं आपको। नंबर हमारे पास दिए गए देखो सोलह, बीस और चौबीस। हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम निकालेंगे इनका एलसीएम। एलसीएम क्यों निकालेंगे? एलसीएम की फुल फॉर्म होती है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। मल्टीपल यानी कि ऐसा नंबर जो कि किसी के टेबल में आए, पहाड़े में आए, तो तीनों के पहाड़े में नंबर आना चाहिए हमारे पास, और वो पूर्ण स्क्वायर भी होना चाहिए, पूर्ण वर्ग भी होना चाहिए हमारे पास। अब देखो जब इसका स्क्वायर निकालेंगे तो चार से काटेंगे हम यहाँ पे, जब एलसीएम निकालेंगे चार चार सोलह, चार पाँच बीस और चार छः चौबीस। अब देखो दो से काटेंगे, दो दो चार हो जाएगा, पाँच तो कटेगा नहीं, पाँच ऐसे आ जाएगा, और दो तीन छः हो जाएगा। अब देखो क्या बना हमारे पास, चार गुणा में दो गुणा में दो गुणा में पाँच गुणा में तीन, ठीक है। अब हम यहाँ पे नंबरों की पेयरिंग करेंगे। जैसे पहला नंबर लिखा है चार, चार देखो वर्ग है हमारे पास, किसका वर्ग है, दो का वर्ग है, तो चार को ऐसे ही लिख लो। दो गुणा दो बन गया चार, ये भी देखो दो का स्क्वायर है हमारे पास, इसको भी ऐसे ही लिख लो। अब हमारे पास आगे दिया गया पाँच, ये लिखा मैंने पाँच यहाँ पे। अब ये पाँच जो है देखो यहाँ पे जब इसका अंडर रूट निकालेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे, दशमलव में जाएगा, लेकिन हमें पूर्ण वर्ग चाहिए यहाँ पे। तो पाँच को वर्ग में कैसे चेंज कर सकता हूँ मैं, पाँच गुणा करके। वैसे ही तीन है, तीन को वर्ग में गुणा कैसे कर सकता हूँ, तीन गुणा करके। अभी वर्ग बन गया, देखो चार भी स्क्वायर है हमारे पास, ये चार भी, पाँच गुणा पाँच हो जाएगा पच्चीस, ये भी स्क्वायर है, तीन गुणा तीन हो जाएगा नौ, ये भी देखो वर्ग है हमारे पास, स्क्वायर है। तो हमारे पास बन गया चार गुणा में चार गुणा में पच्चीस गुणा में नौ। देखो पच्चीस गुणा चार करेंगे सौ आएगा, सौ गुणा चार करेंगे चार सौ आएगा, चार सौ गुणा नौ करेंगे छत्तीस सौ आएगा। ये वो सबसे छोटी पूर्ण संख्या है हमारे पास जो कि वर्ग है, और वो सोलह, बीस और चौबीस तीनों से विभाज्य होती है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा हमारे पास छत्तीस सौ, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारे पास, if the perimeter of a square is 56 centimetre and the radius of a circle is half of the side of the square, then what is the circumference of the circle. यदि किसी वर्ग की परिधि छप्पन सेंटीमीटर है और वृत्त की त्रिज्या वर्ग की भुजा की आधी है, तो वृत्त की परिधि क्या है वह ज्ञात कीजिए, ठीक है। ज्ञात करते हैं इसको, आप भी इसका आंसर निकालिए, आपका आंसर क्या बनेगा इसमें।
देखिए इस प्रश्न को हम हल कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हमें जो स्क्वायर है उसका पेरीमीटर दिया गया है। स्क्वायर यानी कि ऐसी हमारे पास चतुर्भुज होगी जिसकी सारी साइड जो है बराबर होगी हमारे पास। तो इसका जो हमारे पास यहाँ पे परिधि बनेगी जिसको बोलते हैं परिमाप, जो हमारे पास पेरीमीटर है वो बनेगा फोर ए। तो पेरीमीटर आ गया फोर ए, ठीक है। और पेरीमीटर हमें दिया गया है यहाँ पे छप्पन, तो ए की वैल्यू कितनी बन जाएगी हमारे पास यहाँ पे चौदह, ये बन जाएगी हमारे पास फोर्टीन, ठीक है। आगे बोला गया है हमारे पास यहाँ पे एक सर्कल दिया गया है, एक वृत्त है जिसकी जो त्रिज्या है, जिसकी जो हमारे पास रेडियस दी गई है वो क्या है, आधी है हमारे पास जो ये स्क्वायर दिया गया है उसकी साइड की। तो स्क्वायर की साइड हमने निकाल दी यहाँ पे, वो हमारे पास है चौदह, तो दो से कटेगा कितना बनेगा सात, यानी कि जो सर्कल हमें दिया गया है, वृत्त दिया गया है, उसकी जो रेडियस है वो हमारे पास आ जाएगी सात सेंटीमीटर। अब बोलेगा सरकमफ्रेंस निकालने के लिए हमें यहाँ पे कि वृत्त की परिधि क्या है वो निकालनी है। तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला है टू पाई आर, यानी कि दो गुणा में बाईस बटे सात और रेडियस की वैल्यू है सात, सात से साठ करेगा कितना बनेगा चवालीस सेंटीमीटर। ये इसका उत्तर बन जाएगा हमारे पास। अगला प्रश्न करते हैं अब। अच्छा, अगला प्रश्न करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं पहले यहाँ पे कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं बीच में जिनका आंसर जो है बोल्ड कर दिया गया है पहले यहाँ पे, बाई मिस्टेक ये एरर हो चुका है हमारे पास यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, पूरी ईमानदारी से क्वेश्चन का आंसर निकालना है और जितने भी आपके नंबर बनेंगे वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। इसमें आप खुद की ही ईमानदारी शो कीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न करते हैं फिर। अगला प्रश्न हमें दिया गया है, देखो यहाँ पे एक नंबर लिखा है फाइव फोर थ्री टू और आगे लिखा है स्टार सेवन। इस नंबर में यहाँ पे बोला गया है is divisible by nine then the digit in place of star is. यदि संख्या फाइव फोर थ्री टू और यहाँ पे लिखा है स्टार और सेवन, ये पूरी एक संख्या है। अगर ये पूरी एक संख्या नौ से विभाज्य है, अगर ये हमारे पास नौ से कैंसिल आउट हो जाएगी पूरी की पूरी, तो स्टार के स्थान पे क्या आना चाहिए? तो इसके लिए हमें थोड़े से डिविजिबिलिटी रूल पता होने चाहिए, ठीक है। आप वीडियो को पॉज कीजिएगा, इसका आंसर निकालिएगा, फिर मुझे बताइएगा आपका आंसर ठीक है या गलत है। फिर यहाँ पे इसके लिए हमें जो है विभाज्यता नियम पता होने चाहिए, यानी कि डिविजिबिलिटी रूल पता होने चाहिए। तो जो हमारे पास नौ है, कोई नंबर नौ से भाग होगा कैसे हमें पता लगेगा? हम क्या करेंगे, जो नंबर दिया होगा उसके सारे जो डिजिट है उन सभी को जमा करेंगे और जमा करके जो हमारे पास आएगा उसको देखेंगे वो नौ से पूर्णतः विभाज्य है या नहीं है। अगर वो नौ से कैंसिल आउट हो रहा है तो मतलब जो संख्या है नौ से विभाज्य हो जाएगी। जैसे यहाँ पे हमारे पास दिया गया है, ये लिखा है देखो पाँच चार तीन दो और स्टार और सात, तो स्टार के अलावा और सभी को हम जोड़ेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास देखो क्या बनेगा, पाँच जमा चार जमा तीन जमा दो और जमा में सात, पाँच और चार हो गया नौ, नौ जमा तीन हो गया हमारे पास यहाँ पे बारह, बारह जमा दो हो गया चौदह, फोर्टीन, और फोर्टीन प्लस सेवन हो गया ट्वेंटी वन, इक्कीस आ गया हमारे पास। लेकिन अभी भी स्टार यहाँ पे खाली रह गया है।
यानी कि 21 में मुझे कुछ जोड़ना पड़ेगा या फिर 21 में कुछ नहीं भी जुड़ेगा हमारे पास, और जो नंबर बनेगा उसको मैं 9 से भाग करके चेक करूँगा कि 9 से वो कैंसिल आउट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब देखो 21 जो है 9 से पूर्णतः विभाज्य नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए में लिखा है 0, तो 21 जमा 0 करेंगे 0 ही आएगा। अगर मैं 21 में 1 जमा करूँगा तो ये तो बनेगा 22, 22 भी 9 से भाग नहीं होगा। 21 में अगर मैं 6 जमा करूँगा यहाँ पे तो ये बनेगा मेरे पास यहाँ पे 27, 27 को अगर मैं 9 से भाग करूँगा तो 9 तीन होता है 27। तो यानी कि हमारे पास यहाँ पे जो स्टार है उसकी जगह क्या आना चाहिए, फिर 6 आना चाहिए, इसीलिए ऑप्शन सी बनेगा फिर इसका आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार की जगह क्या आना चाहिए, 6 आना चाहिए। नंबर बन जाएगा अब ये देखो 5 4 3 2 6 और 7, ये बन जाएगा हमारे पास नंबर यहाँ पे पाँच लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ सतासठ। ये नंबर जो है पूर्णतः विभाज्य हो जाएगा 9 से हमारे पास। अगला प्रश्न करते हैं अब, ठीक है। देखो अगले प्रश्न में क्या लिखा है हमारे पास यहाँ पे, if two numbers are in ratio two ratio three and the ratio becomes three ratio four when eight is added to both the numbers then the sum of the two numbers is. यदि दो संख्याएं दो अनुपात तीन में हैं और दोनों संख्याओं में आठ जोड़ने पर, दोनों में अगर मैं आठ जोड़ दूं, आठ जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है, तो दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। मतलब जो हमारे पास दोनों संख्याएं हैं उनका योग निकालना है हमने यहाँ पे। अब देखो जब भी हम अनुपात में लिखेंगे यहाँ पे दो अनुपात तीन, तो इसको मैं दो एक्स मान सकता हूँ और इसको मैं तीन एक्स मान सकता हूँ। तो अब देखो दोनों संख्याओं में आठ हमने जब जोड़ दिया तो यहाँ पे दो एक्स जमा आठ एक बन जाएगा तीन एक्स जमा में आठ। ऐसा करने के बाद जब इनका अनुपात बनाएंगे तो वो बन रहा है तीन अनुपात चार, यानी कि थ्री रेशो फोर बन जाएगा। बस ठीक है, सबसे पहले हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे, तो चार जो है वो यहाँ पे गुणा हो जाएगा और तीन इसके साथ गुणा होगा, तो चार गुणा में दो एक्स जमा में आठ बराबर है तीन गुणा में तीन एक्स जमा में आठ। चार से गुणा करेंगे बनेगा आठ एक्स जमा में यहाँ पे बत्तीस बराबर है नौ एक्स जमा में चौबीस, और यहाँ पे हमारे पास बनेगा ये नौ एक्स जमा माइनस में आठ एक्स बराबर है बत्तीस माइनस में चौबीस, और जो x है उसकी वैल्यू हमारे पास आ जाएगी यहाँ पे आठ। और ऐसा होने पे हमारे पास जब x की वैल्यू आठ आ जाएगी तो हमें जो शुरू की संख्या है वो निकालनी है यहाँ पे। तो देखो ये बनेगा दो एक्स जमा में तीन एक्स बराबर है पाँच एक्स, और पाँच एक्स में हम x की वैल्यू रखेंगे आठ यहाँ पे, तो पाँच गुणा में आठ हो जाएगा हमारे पास चालीस, यानी कि दोनों संख्याओं का योग हमारे पास कितना बनेगा फिर ये चालीस, ये इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न लिखा है यहाँ पे, the difference between local value and face value of eight in the numeral six one eight four five is. संख्या इकसठ हज़ार आठ सौ पैंतालीस में आठ के स्थानीय मान और अंकित मान के बीच अंतर क्या है।
देखो सबसे पहले हमें यहाँ पे जो लिखा है, यहाँ पे देखो स्थानीय मान यानी कि लोकल वैल्यू और अंकित मान यानी कि फेस वैल्यू, इनके बारे में हमें पता होना चाहिए इस प्रश्न को हल करने से पहले। देखो यहाँ पे जो हमारे पास लोकल वैल्यू है इसको हम प्लेस वैल्यू भी बोलते हैं। प्लेस वैल्यू यानी कि कौन से स्थान पर वो नंबर है। जैसे हमारे पास नंबर दिया गया यहाँ पे इकसठ हज़ार आठ सौ पैंतालीस, ठीक है। तो जिसके बारे में पूछा गया उसको तो उसके नीचे एज it is लिख दो। उसके बाद में देखो जितने भी नंबर होंगे उनकी जगह हम लिखेंगे ज़ीरो ज़ीरो, तो आठ सौ बन जाएगी इसकी हमारे पास प्लेस वैल्यू, जिसको बोलते हैं लोकल वैल्यू। अब आई हमारे पास बात यहाँ पे अंकित मान की यानी कि फेस वैल्यू की। तो जो भी नंबर पूछा जाएगा वही नंबर उसकी फेस वैल्यू होगी। मान लो आठ पूछे तो आठ इसकी फेस वैल्यू होगी हमारे पास यहाँ पे। अब हमें बोला गया है जो भी यहाँ पे आठ है उसकी जो प्लेस वैल्यू है और उसकी फेस वैल्यू उनके बीच का अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है। तो प्लेस वैल्यू तो आ गई आठ सौ हमारे पास जो अभी निकाली हमने, माइनस में फेस वैल्यू आई थी आठ, तो आठ लिखेंगे यहाँ पे, तो आठ सौ माइनस आठ करेंगे कितना बनेगा सात सौ बानवे। ये इसका उत्तर है हमारे पास, ऑप्शन सी बनेगा इसका आंसर। अगला प्रश्न हमें लिखा है यहाँ पे शून्य दशमलव तीन नौ तीन नौ और डॉट डॉट डॉट, ये किसके बराबर है ये पूछा गया हमसे यहाँ पे। Zero point three nine three nine three nine dash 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 is equal to, इसे हमें जो है फ्रैक्शन में चेंज करना है, भिन्न संख्या में चेंज करना है, ठीक है। अब देखो ऐसे प्रश्न को हम हल कैसे करेंगे। जैसे हमारे पास यही प्रश्न दिया गया, देखो शून्य दशमलव तीन नौ तीन नौ, ये कंटिन्यू तीन नौ जो है यहाँ पे चलता ही जा रहा है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री नाइन और जो रिपीट हो रहा है हमारे पास देखो three nine three nine repeat हो रहा है, इसके ऊपर लगा देंगे बार, मतलब थ्री नाइन रिपीट हो रहा है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे दशमलव के बाद जो भी नंबर यहाँ पे लिखा है उसको एज it is ऐसे लिख लो, उनतालीस बन गया हमारे पास यहाँ पे। अब भाग करेंगे, दशमलव के बाद देखो कितनी संख्याएं जो है रिपीट हो रही है हमारे पास यहाँ पे, दो संख्याएं देखो रिपीट हो रही हैं, तो दो बार नौ लिखेंगे यहाँ पे। हमेशा ही ऐसा करते हैं, जितनी संख्याएं रिपीट होंगी उतनी बार नौ लिखेंगे, दो बार नौ लिखेंगे। अब देखो ऑप्शन में उनतालीस बटे निन्यानवे तो कहीं नहीं लिखा है, ठीक है, क्या पता ये हमारे पास कट रहा हो, तीन से कटेगा हमारे पास, फिर ये तीन से जब काटेंगे तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, नीचे काटेंगे तीन तीन नौ, तीन तीन नौ, तो ये बन जाएगा तेरह बटे में तैंतीस। ये इसका उत्तर बनेगा हमारे पास, ऑप्शन बी इसका आंसर है। अगला प्रश्न दिया गया हमें यहाँ पे, a sum becomes one three five two in two years at four percent per annum compound interest, the sum is, एक राशि चार वर्ष वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्ष में तेरह सौ बावन हो जाती है, योग क्या है। ठीक है, एक राशि है हमारे पास, अभी हमें ये नहीं पता कि वो राशि क्या है, वो प्रिंसिपल क्या है, वो क्या है, उसका जो अमाउंट है वो बन जा रहा है तेरह सौ बावन रुपये, और वो कितने समय में बन रहा है, वो बन रहा है दो वर्ष में। कितनी दर पर बन रहा है हमारे पास यहाँ पे, चार प्रतिशत की दर पे बन रहा है। हमें निकालनी है वो राशि क्या होगी। हमें सिंपल पता है चक्रवृद्धि ब्याज के केस में जो फॉर्मूला है, अमाउंट बराबर है प्रिंसिपल गुणा में एक जमा में आर बटे में सौ और पावर में टी आ जाएगा हमारे पास टाइम।
तो हमें ये दिया गया कि अमाउंट कितना है हमारे पास यहाँ पे, जो राशि बन रही है तेरह सौ बावन बन रही है। प्रिंसिपल निकालना है एक जमा में चार बटे में सौ और पावर में क्या जाएगा दो हमारे पास, क्योंकि दो वर्ष का समय है। बस ठीक है, यहाँ पे हल करेंगे, देखो चार एकम चार और पच्चीस चौके सौ, तो हमारे पास बनेगा यहाँ पे तेरह सौ बावन बराबर है प्रिंसिपल गुणा में एक जमा में एक बटे पच्चीस और पावर में दो, तो यहाँ बनेगा तेरह सौ बावन बराबर है प्रिंसिपल, ये बन जाएगा हमारे पास यहाँ पे छब्बीस बटे में पच्चीस का स्क्वायर। देखो स्क्वायर नहीं करना, गुणा करके ऐसे ही लिख लो इसको यहाँ पे। ये बनेगा देखो तेरह सौ बावन बराबर है प्रिंसिपल गुणा में छब्बीस गुणा में छब्बीस बटे में पच्चीस गुणा में पच्चीस। तो प्रिंसिपल निकालना है और संख्या को उस तरफ ले जाओ, तो प्रिंसिपल बराबर है तेरह सौ बावन गुणा में पच्चीस गुणा में पच्चीस बटे में छब्बीस गुणा में छब्बीस। अब देखो जब इसको काटेंगे तो ऊपर वाले नंबर जो नंबर हमारे पास तेरह सौ बावन, ये तेरह से कटेगा, तेरह कम तेरह, जीरो बीच में लगेगा हमारे पास यहाँ पे, तेरह चौके बावन और तेरह दो छब्बीस यहाँ पे बन जाएगा हमारे पास। ऊपर वाला नंबर एक सौ चार है, ये फिर से तेरह से कटेगा, तेरह आठ एक सौ चार और तेरह दो छब्बीस, दो और आठ भी कटेंगे, दो चौके आठ, दो और चार भी कटेंगे, दो दो चार, तो हमारे पास बचेगा ये दो गुणा में पच्चीस गुणा में पच्चीस। तो पच्चीस गुणा दो करेंगे हमारे पास आ जाएगा पचास, पचास गुणा पच्चीस करेंगे बन जाएगा बारह सौ पचास। तो वो राशि हमारे पास क्या थी, बारह सौ पचास रुपये थी। वो प्रिंसिपल क्या था, बारह सौ पचास रुपये था हमारे पास। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारे पास लिखा है यहाँ पे, what will come in place of x, x के स्थान पर क्या आएगा। ठीक है, एक्स के स्थान पर क्या आएगा। देखो हमारे पास क्या दिया गया है यहाँ पे, पहले लिखा है यहाँ पे ग्यारह, फिर आगे लिखा है तेईस, फिर लिखा है सैंतीस, यहाँ पे एक्स, यहाँ पे इकहत्तर और यहाँ पे इक्यानवे। ये हमारे पास एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन बन गया ये। तो ग्यारह, तेईस, सैंतीस, यहाँ पे लिखा है एक्स, इकहत्तर और इक्यानवे। सबसे पहला काम करेंगे हम देखेंगे गैप कितने कितने का है, यानी कि ग्यारह में मैं कितना जोड़ूँ कि तेईस बन जाए, तो ग्यारह में अगर बारह जोड़ेंगे तभी तेईस बनेगा। ठीक है, तेईस में कितना जोड़ेंगे सैंतीस बन जाए, चौदह जोड़ेंगे, आगे एक्स लिखा है आगे नहीं पता। अच्छा इकहत्तर में कितना जोड़ेंगे इक्यानवे बन जाए, बीस जोड़ेंगे इक्यानवे बन जाए। अब देखो बारह और चौदह के बीच में कितने का गैप आ रहा है, बारह में दो जमा करूँगा तभी चौदह बनेगा, तो चौदह में अगर दो जमा करूँ तो सोलह बनेगा हमारे पास। तो हो सकता है अगला गैप हमारे पास सोलह जमा करने पे आए, तो उससे अगला गैप कितने का आएगा हमारे पास, दो जमा करने पे, यानी कि सोलह जमा दो हो गया अट्ठारह और अट्ठारह जमा दो हो गया बीस, तो ये तो सीरीज़ बन रही है हमारे पास। तो सैंतीस जमा में सोलह करेंगे बनेगा तिरपन हमारे पास, और तिरपन जमा में जब अट्ठारह करेंगे तो बनेगा इकहत्तर। तो ऑप्शन डी इसका आंसर है फिफ्टी थ्री हमारे पास तिरपन।
अगला प्रश्न दिया गया है, in an election a candidate secures 40% of the votes but is defeated by the only other candidate by a majority of 298 votes. Find the total number of votes recorded. एक चुनाव में एक उम्मीदवार को 40% वोट मिलते हैं, लेकिन वह एकमात्र अन्य उम्मीदवार से दो सौ अट्ठानवे वोटों के बहुमत से हार जाता है। दर्ज किए गए मतों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पे तो चलो बोल्ड हो चुका है, ठीक है, डार्क हो चुका है हमारे पास, लेकिन हम इसकी संख्या ज्ञात करेंगे। आप भी ज्ञात कीजिएगा, फिर बताना मुझे आपका आंसर सही आ रहा है गलत आ रहा है। यहाँ पे देखो हमें क्या बोला गया यहाँ पे, ये एक इलेक्शन हुआ। अब इलेक्शन में जो देखो ना टोटल वोट होंगे हमारे पास, सारे के सारे जो मत होंगे वो खुद में ही क्या होंगे, 100% होंगे। ये ध्यान रखना सबसे पहले। इसमें से एक वोट हमारे पास उम्मीदवार है, उसको पड़े 40%, तो दूसरे को कितने पड़ेंगे, वो पड़ेंगे 60%। अब आपको दिख ही रहा है यहाँ पे कि 40 बढ़ा कि 60 बढ़ा है, 60 बढ़ा तो 60 वाला जीता होगा। और वही प्रश्न में लिखा है कि जो 40% वाला है वो हार गया। कितने वोटों से हारा, दो सौ अट्ठानवे वोटों से, यानी कि दोनों के बीच का गैप कितने का रहा होगा, दो सौ अट्ठानवे वोटों का गैप रहा होगा यहाँ पे। ठीक है, तो प्रतिशत में देखो गैप कितने का है, 40 और 60 के बीच में 20% का गैप है, तो 20% की वैल्यू जो है दो सौ अट्ठानवे वोट के बराबर हो गई। तो 1% की वैल्यू कितनी होगी, दो सौ अट्ठानवे बटे में बीस। हमें निकालना है सारे वोट कितने हैं, वो तो 100% है, तो 100% की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास, दो सौ अट्ठानवे बटे में बीस और गुणा में सौ, तो ज़ीरो ज़ीरो यहाँ कट गया, दो और पाँच हमारे पास यहाँ कट गया। दो सौ अट्ठानवे गुणा में पाँच करेंगे, देखो आठ गुणा पाँच करेंगे चालीस, ज़ीरो यहाँ पे चार यहाँ पे, पाँच गुणा नौ करेंगे पैंतालीस, पैंतालीस जमा चार हो जाएगा उनचास, नौ यहाँ पे चार यहाँ पे, पाँच गुणा दो करेंगे दस, दस जमा चार हो जाएगा चौदह, तो एक चार नौ जीरो, चौदह सौ नब्बे हमारे पास टोटल वोट थे उस इलेक्शन में। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमें दिया गया है, देखो यहाँ पे, a boat goes 75 kilometre upstream in three hours and 60 kilometre downstream in 1.5 hours. The speed of the boat in still water. एक नाव धारा के प्रतिकूल तीन घंटे में पचहत्तर किलोमीटर और धारा के अनुकूल डेढ़ घंटे में साठ किलोमीटर जाती है। स्थिर जल में नाव की गति क्या है? देखो सबसे पहले लिखा गया ना, धारा के प्रतिकूल जारी है हमारे पास, ये अपस्ट्रीम जारी है। देखो यहाँ पे अपस्ट्रीम जारी है, कितना, 75 किलोमीटर जारी है। ये तो दूरी तय कर रही है, कितने टाइम में, वो तीन घंटे में। तो ऊपर आने की स्पीड क्या होगी इसकी, जो धारा के प्रतिकूल आ रही है, अपस्ट्रीम आ रही है हमारे पास ये, तो स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है, दूरी बटा में समय। तो ये बन जाएगा 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार थी उसकी ऊपर साइड आने में, यहाँ पे धारा के प्रतिकूल आने की। अब बोला कि डाउन स्ट्रीम जा रही है हमारे पास यही बोट, और ये जा रही है साठ किलोमीटर, साठ किलोमीटर की दूरी तय कर रही है लेकिन डेढ़ घंटे में, ठीक है। तो डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या बन जाएगी हमारे पास यहाँ पे, वो बन जाएगी डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस है साठ, टाइम है डेढ़ घंटे का हमारे पास यहाँ पे, तो साठ बटे में पंद्रह, जो एक दशमलव पाँच है इसका जब दशमलव हटाऊंगा दस ऊपर चला जाएगा हमारे पास यहाँ पे, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, तो बन जाएगा चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार। हमें बोला गया स्थिर जल में नाव की गति क्या है, the speed of boat in still water वो निकालनी है। तो स्पीड ऑफ बोट क्या बनती है, डाउन स्ट्रीम में जो स्पीड होगी जमा में अपस्ट्रीम में जो स्पीड होगी भाग में करेंगे दो। तो डाउन स्ट्रीम स्पीड आई है चालीस, अपस्ट्रीम आ रही है पच्चीस, जमा इनको करेंगे भाग करेंगे दो से, ठीक है। चालीस जमा पच्चीस हो गया पैंसठ, भाग में दो करेंगे बन जाएगा साढ़े सैंतीस, thirty seven point five kilometre per hour. ये इसका आंसर है, ऑप्शन ए इसका आंसर है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखो अगले प्रश्न में हमें क्या बोला गया यहाँ पे, a canal of a village can be cleaned by twenty four villagers in twelve days. The number of days in which thirty six villagers can clean the canal is. एक गांव की एक नहर को चौबीस ग्रामीण बारह दिनों में साफ कर सकते हैं, छत्तीस ग्रामीण कितने दिनों में नहर की सफाई कर सकते हैं। तो ये हमारे पास ना टाइम एंड वर्क जो टॉपिक है, समय और कार्य का है, उसका ही ये क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। अब देखो ऐसे क्वेश्चन कैसे करेंगे, हमें इसके लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला पता होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है देखो, एम वन गुणा में D one is equal to M two गुणा में डी टू, ठीक है। एम वन हमारे पास क्या है कि कितने आदमी काम कर रहे हैं, डी वन क्या है कितने दिनों में काम कर रहे हैं। वहीं हमसे बोला गया कि और कितने आदमी यहाँ पर हैं और वो कितने दिनों में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे पहले बोला गया जो चौबीस विलेजर्स हैं, चौबीस लोग हैं हमारे पास ग्रामीण, वो बारह दिनों में किसी नहर को साफ़ कर रहे हैं। अब बोला गया कि छत्तीस ग्रामीण लगेंगे, वो कितने दिनों में इस नहर को साफ़ करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास बन जाएगा, अब ये छत्तीस को इस तरफ ले आएंगे हम, तो अब बनेगा हमारे पास ये चौबीस गुणा में बारह बटे में छत्तीस, ये निकल जाएगी डी टू की वैल्यू। तो बारह कम बारह, बारह तीन छत्तीस, तीन आठ चौबीस, तो ये जो है आठ दिनों में ही इस नहर को साफ़ कर देंगे। छत्तीस ग्रामीण जो हैं आठ दिनों में ही इस नहर को साफ़ कर देंगे, ठीक है। आठ इसका आंसर, ऑप्शन बी इसका आंसर है। अगला प्रश्न हमें दिया गया है, देखो A invested rupees twelve thousand for eight months, B invested rupees fifteen thousand for a year and C invested rupees nine thousand for four month. What is the ratio of their profit. A जो है आठ महीने के लिए बारह हज़ार रुपये निवेश कर रहा है, ये लिखा है पहली लाइन में हमारे पास। बी ने एक साल के लिए पंद्रह हज़ार रुपये निवेश किए एक साल में कितने महीने होंगे? बारह महीने। और सी ने जो है चार महीने के लिए नौ हज़ार रुपये निवेश किए, ये बोला गया प्रश्न में हमारे पास यहाँ पे। आगे बोला गया उनके लाभ का अनुपात क्या होगा हमारे पास यहाँ पे। तो जो यहाँ पे धनराशि दी होगी हमारे पास उसको हम समय से गुणा करेंगे, वही इनके लाभ का अनुपात बना देगा फिर, ठीक है। तो अब इन तीनों का हम यहीं पे अनुपात बना लेंगे। देखो अब जो नंबर कटेगा वो तीनों में से बराबर कटेगा। यहाँ पे मान लो देखो तीन जीरो दिख रही है आपको बारह हज़ार में, पंद्रह हज़ार में तीन जीरो है, नौ हज़ार में तीन जीरो, तीनों कट गई हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। अब देखो बचा हमारे पास यहाँ पे बारह गुणा में आठ अनुपात में पंद्रह गुणा में बारह अनुपात में नौ गुणा में चार। अब देखो चार से ना यहाँ पे चार भी कटेगा, बारह भी कटेगा, आठ भी कटेगा। तो चार एकम चार, चार तीन बारह, चार दुए आठ, तो बारह गुना तो हो गया हमारे पास चौबीस, पंद्रह गुना तीन हो गया पैंतालीस और नौ गुना एक बन गया नौ। अब भी तीन से कट जाएगा, तीन अठे चौबीस, तीन पंद्रह पैंतालीस और तीन तीन नौ। तो ये बन जाएगा इनका जो लाभ है उसका अनुपात, यानी कि प्रॉफिट की रेशो बनेगी eight ratio fifteen ratio three. Option A इसका आंसर है हमारे पास। ठीक है, अगला प्रश्न दिया गया हमारे पास यहाँ पे, find value of x, x का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो प्रश्न लिखा गया देखो हमारे पास यहाँ पे 112 प्रतिशत ऑफ 1250 माइनस में छिहत्तर प्रतिशत ऑफ 1100 बराबर है एक्स, मतलब हमें इसको हल करना है। देखो सिंपल है, प्रतिशत जब हम हटाएंगे यहाँ पे तो बटा सौ बन जाएगा, ऑफ हटाएंगे तो गुणा बनेगा, माइनस में छिहत्तर बटे में सौ गुणा में ग्यारह सौ बराबर है एक्स। देखो ग्यारह सौ में हमारे पास जो जीरो दो जी गई है, नीचे सौ की जीरो कट जाएंगी। वैसे ही हमारे पास यहाँ पे देखो बारह सौ पचास की एक जीरो और सौ की एक जीरो कट जाएगी। पाँच से काटेंगे पाँच दो दस और यहाँ पे बनेगा हमारे पास यहाँ पे पाँच दो दस, पाँच पाँच पच्चीस, दो से काटेंगे दो पाँच दस बनेगा हमारे पास यहाँ पे और दो छः के बारह बनेगा यहाँ पे। ये बन जाएगा हमारे पास यहाँ पे छप्पन गुणा में पच्चीस माइनस में छिहत्तर गुणा में ग्यारह। छप्पन गुणा पच्चीस करेंगे हमारे पास बनेगा यहाँ पे ये चौदह सौ माइनस में, अब हमारे पास बचा यहाँ पे छिहत्तर गुणा ग्यारह करने के लिए ये बनेगा हमारे पास आठ सौ छत्तीस। हाँ ठीक है, आठ सौ छत्तीस बनेगा हमारे पास यहाँ पे। और जब चौदह सौ में से आप आठ सौ छत्तीस को घटाएंगे ये बनेगा पाँच सौ चौंसठ। ये इसका उत्तर है हमारे पास, ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा फिर हमारे पास। अगला प्रश्न दिया गया है what is the value of tan forty five degree. ठीक है, टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या है। देखो ये वैल्यू हमें याद होनी चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले जैसे फॉर एग्जांपल जो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री का ये क्वेश्चन है तो हमें ट्रिग्नोमेट्री का टेबल इसमें याद होना चाहिए। जैसे हमारे पास पहला होगा ज़ीरो डिग्री के लिए, फिर होगा तीस के लिए, फिर होगा पैंतालीस के लिए, फिर होगा साठ डिग्री के लिए, फिर होगा हमारे पास नब्बे डिग्री के लिए। ठीक है, तो जैसे अगर मैं बात करूँ साइन की, तो साइन की ज़ीरो पे होगी ज़ीरो वैल्यू, तीस पे होगी एक बटे दो, पैंतालीस पे होगी एक बटे अंडर रूट दो, साठ में होगी अंडर रूट तीन बटे दो और नब्बे पे हो जाएगी एक।
कॉस की अगर बात करूं तो कॉस के लिए जो नब्बे वाली वैल्यू है ना वहीं से उल्टा लिखना स्टार्ट कर दो, जो साइन की नब्बे वाली वैल्यू वहीं से उल्टा लिखना स्टार्ट कर दो। कॉस की जीरो हो जाएगी एक, साठ हो जाएगी अंडर रूट तीन बटे दो, पैंतालीस हो जाएगी हमारे पास एक बटे अंडर रूट दो, तीस हो जाएगी एक बटे दो और नब्बे हो जाएगी ज़ीरो। अब बात आती है टेन की। देखो जो हमारे पास टेन है ना, टेन थीटा, वो बनता है साइन थीटा बटे में कॉस थीटा करके, दोनों को भाग करके। तो यानी कि जीरो बटे एक करेंगे तो, तो ज़ीरो बनेगा हमारे पास। एक बटा दो भाग में अंडर रूट तीन बटे दो करेंगे तो एक बटे अंडर रूट तीन बनेगा। एक बटा अंडर रूट दो और एक बटा अंडर रूट दो दोनों को काटेंगे कितना बनेगा भाग करके, एक बनेगा। अंडर रूट तीन बटे दो भाग में एक बटा दो करेंगे कितना बनेगा, अंडर रूट तीन बनेगा। और एक बटा जीरो बन जाता है हमारे पास नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड, जिसको इन्फिनाइट भी बोलते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। हमसे पूछा गया है टेन पैंतालीस डिग्री की वैल्यू क्या है। देखो टेन पैंतालीस डिग्री की वैल्यू आ रही है एक, तो ऑप्शन सी इसका आंसर बन जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो ये हमारे पास मॉक टेस्ट के क्वेश्चन थे। इसमें हमारे पास एक क्वेश्चन बच चुका है और वो हमारे पास अब जो क्वेश्चन है वो ये है। हमें बोला गया है देखो इसमें arrange four upon five, seven upon eight, six upon seven, five upon six in ascending order. चार बटे पाँच, सात बटे आठ, छः बटे सात और पाँच बटे छः को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। आरोही क्रम होता है बढ़ता हुआ क्रम, ठीक है, बढ़ता क्रम, असेंडिंग ऑर्डर यानी कि बढ़ते क्रम में। अब देखो हमारे पास क्या लिखा गया है यहाँ पे, चार बटे पाँच, सात बटे में आठ, छः बटे में सात और पाँच बटे छः। इसके लिए हम गैप वाला मेथड यूज़ करेंगे। अब देखो चार और पाँच के बीच में एक का गैप है, सात और आठ के बीच में एक का गैप है, छः और सात के बीच में एक का गैप है और लास्ट के पाँच और छः के बीच में भी एक का गैप है। ऊपर और नीचे वाले का गैप देखेंगे हम यहाँ पे, गैप सभी में बराबर है। अगर सभी में गैप जो है सेम हो, गैप जो है बराबर हो, तो जो संख्या सबसे ऊपर होगी हमारे पास न्यूमरेटर में, जो सबसे बड़ी होगी, ऊपर वाली जो संख्या है जो सबसे बड़ी होगी वही भिन्न सबसे बड़ा होगा हमारे पास। देखो सबसे बड़ी कौन सी, चार, सात, छः और पाँच में सात सबसे बड़ा है तो सात बटे आठ सबसे बड़ा होगा, उससे छोटा होगा फिर छः बटे सात, उससे छोटा होगा पाँच बटे छः, उससे छः छोटा होगा चार बटे में पाँच। तो ये इनका हमारे पास क्या बन गया यहाँ पे, डिक्रीजिंग ऑर्डर, घटता हुआ क्रम, ठीक है, जिसको बोलते हैं हम डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर होता है घटता हुआ क्रम, लेकिन हमसे प्रश्न में पूछा गया है बढ़ता हुआ क्रम, असेंडिंग ऑर्डर पूछा गया हमसे यहाँ पे, तो इसको उल्टा कर दो। तो पहले आएगी सबसे छोटी संख्या चार बटे पाँच, उसके बाद आएगा पाँच बटे छः, उसके बाद आएगा छः बटे सात, उसके बाद हमारे पास आएगा सात बटे आठ। ये बन गया हमारे पास यहाँ पे इनका असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर यानी कि बढ़ता हुआ क्रम।
ठीक है, पहले हमने देख लिया सबसे बड़ी संख्या क्या है, वो तो लिख ली हमने। अब हमसे पूछा गया था यहाँ पे बढ़ता हुआ क्रम, तो अब हमने लिख लिया इनको यहाँ पे बढ़ते हुए क्रम में। सबसे छोटी संख्या कौन होगी, चार बटे पाँच, फिर उससे बड़ी होगी पाँच बटे छः, उससे बड़ी होगी छः बटे सात, उससे बड़ी होगी सात बटे आठ। ये हमसे उत्तर में पूछा गया है यहाँ पे, तो यानी कि इसका आंसर बनेगा ऑप्शन सी हमारे पास यहाँ पे। ठीक है, चार बटे पाँच, पाँच बटे छः, छः बटे सात और सात बटे आठ, ये हमारे पास इसका उत्तर बनेगा। ठीक है, तो ये हमारे पास अंतिम प्रश्न था इस मॉक टेस्ट का, यहाँ पे मॉक टेस्ट नंबर टू का। टोटल हमारे पास पंद्रह प्रश्न थे, तो पंद्रह में से आपके जितने भी नंबर बने हैं उनको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। ठीक है, इससे पता लगेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। ठीक है, जो हमारे पास दूसरी ऑनलाइन क्लासेस भी लगी हैं उनसे भी हम कंपेयर कर सकते हैं कि आप कहाँ पे कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो। अगर आपको स्पेशल तैयारी करनी है पटवारी की, पुलिस की, किसी भी की, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो आपके लिए इसको जो कोर्स है वो उसके बारे में पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी। ठीक है, तो जो भी आपको इसकी पीडीएफ है बाकी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ से आप इसकी पीडीएफ जो है प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक इन पे फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like, share and subscribe my channel.